माया मात्रमिदं विश्वम पश्यन् विगत कौतुकः अपि सन्निहिते मृत्यो कथम त्रस्यति धीरधिः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है, ये अष्टावक्र गीता के तीसरे अध्याय का ग्यारहवा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, माया मात्रम इदम विश्वम, अर्थात माया मात्र यहाँ विश्व को, पश्यन विगत कौतुकः, अर्थात देखकर जिज्ञासा से परे जाने वाला, अपि सन्निहिते मृत्यो, अर्थात मृत्यु से मिलने पर भी कथम त्रस्यति धीरधि, अर्थात कैसे भय करेगा धीरज वाला। तो यहाँ पर अब अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि जो व्यक्ति सर्वोच्च ज्ञान को प्राप्त कर चुका है, वह इस संपूर्ण विश्व को केवल माया मात्र मानता है और उसकी सारी जिज्ञासा जो है वह अब समाप्त हो चुकी है, वह उसके परे जा चुका होता है। और ऐसा जो व्यक्ति होता है वह मृत्यु के मिलने पर भी जो है वह भय नहीं करता या उसे त्रास नहीं होता, उसे कोई समस्या नहीं होती। तो यहाँ पर ये बात स्पष्ट रूप से कही गई है कि जो व्यक्ति ज्ञान को प्राप्त कर लेता है वह फिर बुरी से बुरी स्थिति में भी जो है वह घबराता नहीं है, बुरी से बुरी स्थिति में भी उसको कोई कष्ट नहीं होता। वह इतना प्रबल हो जाता है, ज्ञान में इतने दृढ़ता से स्थित हो जाता है कि वह फिर बुरी से बुरी स्थिति में भी स्थिर रहता है। और ये इसीलिए होता है क्योंकि वह इस विश्व को जान लेता है कि ये केवल माया मात्र है, ये केवल ये केवल एक दिखावा आप कह सकते हैं कि है। तो वास्तव में होता क्या है कि व्यक्ति फिर इस जगत में हो रही घटनाएँ जो हैं उनको इस प्रकार से नहीं सोचता कि अरे ये वास्तव में हो रही हैं, वह उनको केवल जो है एक एक सिमुलेशन जिसे आप कहेंगे उस प्रकार से देखता है कि ये केवल जो है, या तो ये सोचता है कि मेरी मेरी परीक्षा के लिए मुझे ऐसे ये दिखाया जा रहा है, ये देखने के लिए कि मैं कितना प्रभावित होता हूँ, या वो यही सोचता है कि केवल एक स्वप्न है जो कि ऐसे ही जनित हो रहा है, इसका वास्तव में कोई अस्तित्व नहीं है। तो ऐसी स्थिति हो जाती है वास्तव में व्यक्ति की। तो ये ज्ञान जो है ये स्थिर हो जाने पर व्यक्ति जो है वह फिर गंभीरता से नहीं लेता इस संसार की जो भी घटनाएँ हो रही होती हैं, कुछ भी बुरा हो जाए उसके साथ में वह ये नहीं सोचता कि अच्छा ये जो है ये तो सदा के लिए हो गया या ये वास्तव में हो रहा है। तो देखिए, आप का दृष्टिकोण समझिए पहले आप कि देखिए, कोई भी बुरी घटना यदि आपके साथ में होती है तो जो व्यक्ति माया के प्रभाव में है या जिसको ज्ञान नहीं हुआ है, वह ये सोचता है कि अरे ये क्या हो गया, वह उसमें गूंथ जाता है वास्तव में, वह उस, उसको सत्य मानकर उसको महत्व देता है। और जब वो उसको महत्व देता है, उसको सत्य मानता है, तो वो जो घटना होती है वह महत्वपूर्ण भी हो जाती है उसके लिए, क्योंकि जैसी आप भावना भेजेंगे उसी प्रकार की प्रतिक्रिया आएगी। तो जो घटना हो रही है यदि उसको महत्व दे दिया व्यक्ति ने तो वह घटना महत्वपूर्ण हो भी जाएगी। किंतु यदि व्यक्ति उसको महत्व ना दे और बोले कि अरे ये तो ऐसे ही है, तो फिर वो जो घटना होती है वह महत्व वाली रहती भी नहीं है, उसका उतना महत्व फिर रहता भी नहीं है। तो कोई बहुत ही बहुत ही बुरी घटना भी यदि व्यक्ति के साथ में हो जाए और व्यक्ति जो है उसे महत्व ना दे तो उसका जो प्रभाव होता है वह क्षीण हो जाता है। ये जो बात है इस पर विश्वास होना बहुत महत्वपूर्ण है। वास्तव में हमारा इस पर विश्वास नहीं होता है, हम यह ही सोचते हैं कि ये घटना वास्तव में हो रही है, तो वह घटना वास्तविक ही हो जाती है। किंतु यदि विश्वास इतना दृढ़ हो जाए कि नहीं ये घटना वास्तव में नहीं हो रही है, तो केवल मेरे आगे जो है एक नाटक किया जा रहा है, तो फिर वह नाटक ही हो जाता है और फिर उसका उतना प्रभाव होता नहीं। किंतु विश्वास चाहिए, विश्वास चाहिए मन के भीतर कि ऐसा ही है। वो जो विश्वास है वह हमारे भीतर नहीं है, और क्योंकि वह विश्वास हमारे भीतर नहीं होता, इस कारण से ये जो घटनाएं हैं ये वास्तविक हो जाती हैं और फिर जो है इनके प्रभाव हम पर आने लगते हैं। तो जो मान लीजिए आपको कुछ कष्ट हो रहा है और आप ये बोलते हैं कि अच्छा ये तो केवल एक कल्पना है, तो वो जो कष्ट का जो प्रभाव है वह भी क्षीण होता चला जाता है। तो मृत्यु भी वही स्थिति है। मृत्यु जो है उसमें बहुत पीड़ा होती है व्यक्ति को, बहुत पीड़ा, सब सर्वाधिक पीड़ा का जो अनुभव होता है मृत्यु का अनुभव बोला जाता है। किंतु यदि व्यक्ति जो है वह महत्व ही ना दे उस घटना को, बोले कि ठीक है ये भी मेरे सामने नाटक ही हो रहा है, तो फिर वो मृत्यु जो है वह भी नाटक ही हो जाएगा और ऐसा व्यक्ति फिर भय करेगा ही नहीं, उसको भय होगा ही नहीं उससे। परंतु ये विश्वास से ही होता है। तो जिस व्यक्ति में ये ज्ञान स्थिर हो गया है केवल वह ही है जो कि इसको कर सकता है। अन्य व्यक्तियों में भले ही आप कितना भी बौद्धिक स्तर पर कह दें कि ऐसा ही है, संसार केवल माया है, संसार केवल माया है, किंतु वो उस स्थिति में जो है ये ज्ञान साथ में ठहरता नहीं और सब कुछ वास्तविक ही हो जाता है, माया नहीं रहता है। तो इसलिए इस ज्ञान को स्थिर करना बहुत महत्वपूर्ण है और जो इस ज्ञान को स्थिर कर लेगा वह फिर संसार को जो है केवल माया मात्र देखेगा, इसकी घटनाओं को महत्व नहीं देगा। और जब वो घटनाओं के महत्व नहीं देगा तो वो घटनाओं का महत्व रह भी नहीं जाएगा। तो बुरी से बुरी घटना जो होगी वह भी ऐसे व्यक्ति को प्रभावित नहीं करेगी। तो मृत्यु जो है वह भी ऐसे व्यक्ति को प्रभावित नहीं करेगी, क्योंकि वह जो है वह जानता है कि ये केवल एक नाटक है, तो उसमें वो विश्वास है कि ये केवल एक नाटक है। और ये विश्वास जो होता है ये धैर्य से ही विकसित होता है। जब व्यक्ति धैर्य के साथ में किसी घटना को देखे और सोचे कि अच्छा देख लेंगे क्या हो जाएगा, चलो देख लेंगे क्या हो जाएगा, बुरे से बुरा कुछ नहीं हो सकता, ऐसा धीरज उसके भीतर रहे, वह एकदम से कुछ प्रतिक्रिया ना करे, शांत रहे, तो ये विश्वास भी व्यक्ति में विकसित हो जाएगा। तो वो संदेश यहाँ पे था इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।